तो दोस्तों आज हमारे पास है एक लावा कंपनी का ए वन फ़ोन। आप देख सकते हैं इसका ये ए वन mobile है और ये लावा कंपनी का है दोस्तों। और इसमें प्रॉब्लम दोस्तों माइक की है, यानी कि कई माइक इसमें लगा के देख लिए हैं। पहले एक टेक्नीशियन के पास पहुंचा, ये माइक आप देख सकते हैं। ये माइक पहले भी एक दो टेक्नीशियन ने चेंज करके देखा है, लेकिन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हुआ है। इसके बाद हमने भी इसमें दो माइक लगा के देख लिए हैं, लेकिन इसका सॉल्यूशन नहीं हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताएंगे किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हैं, वो भी बिना कोई आईसी को छेड़े। और बिल्कुल आप इस वीडियो में बने रहें ताकि आप समझ सकें कि इसकी जो माइक की प्रॉब्लम जो है वो किस तरीके से सॉल्व कर सकती है, क्योंकि कई mic change करके देख लिए हैं लेकिन फिर भी माइक की प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन नहीं हुआ है। तो किस तरीके से इस, इस प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन होगा वो हम आपको बता दें। तो सबसे पहले नंबर पे आता है, अगर आपके माइक जो है वर्क नहीं कर रहा है तो सबसे पहले नंबर पे आता है वो आप समझ लीजिए। सबसे पहले आप, आप आपके आप, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाना होगा। तो सेटिंग पे जाने के बाद सबसे नीचे आएंगे आप, तो ऊपर वाला बटन दबा देंगे तब भी सबसे नीचे आ जाएंगे, नहीं तो नीचे से एक एक करके नीचे आ जाएंगे आप। तो सबसे नीचे आपको देखने को मिलेगा सेटिंग रिसोर्ट करें, रीस्टोर करें, यानी कि सेटिंग रीस्टोर करें। दोस्तों वीडियो को स्किप ना करें, अभी और भी चीज़ें हैं बताने के लिए, और अभी तो ये हम एग्जाम्पल तौर पर बता रहे हैं कि इससे भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो देख सकते हैं सेटिंग रिस्टोर करने का ये बोल रहा है, तो सेटिंग रिस्टोर कर देते हैं। तो सेटिंग रिस्टोर करने पे जहाँ पे पहुँचेंगे तो पासवर्ड मांगेगा। तो पासवर्ड लावा का हम आपको बता देते हैं, जितने भी लावा के कीपैड फ़ोन है उसका पासवर्ड होता है चार तीन दो और एक। तो आपको ये याद रखना है दोस्तों कि लावा के जितने भी कीपैड फ़ोन होते हैं उनका पासवर्ड होता है चार तीन दो एक। और जैसे ही ये कोड डालेंगे ओके कर देंगे, तो ओके करेंगे तो ये रीसेट हो जाएगा। तो दोस्तों सॉरी, ये हम नीचे वाला बता बटन दबा रहे थे, ओके वाला नहीं दबाया था। तो ये जैसे ही हमने ओके किया तो ये रीस्टार्ट हो जाएगा और अपने आप ही चालू हो जाएगा। फिर इस आपको लैंग्वेज जो है चूज करने के लिए बोलेगा, तो आपकी जो भी लैंग्वेज हो, हिंदी इंग्लिश, वो आप सिलेक्ट कर लेना। तो अभी ये चालू होने का वेट कर लेते हैं थोड़ा सा। तो ये दोस्तों चालू हो गया है, तो ये इंग्लिश हम इसमें सेलेक्ट कर लेते हैं और ये चालू हो जाता है। तो दोस्तों हमने ये भी करके देख लिया था, लेकिन अभी भी हमारी प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन नहीं हुआ था। तो नेक्स्ट स्टेप क्या होगा वो आप समझ लीजिए, और यही जो है मेन पॉइंट होता है।
तो कई बार जो है हार्ड रीसेट करने से, मोबाइल को रीस्टोर करने से प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाता है माइक की, इसलिए हमने वो पहले बताया है। तो चलिए मोबाइल को अभी ओपन कर लेते हैं और अभी आपको सीधा सीधा माइक की प्रॉब्लम को जो है सॉल्यूशन आपको करा के दिखा देते हैं। तो चलिए मोबाइल को हमने ओपन कर लिया है, पीसीबी बोर्ड को बाहर निकाल लिया है। देख सकते हैं कि दो माइक तो हमने चेंज कर ली है और एक इसमें लगा हुआ है, तो तीन माइक तो हम ही ने चेक कर लिए, लेकिन इसकी प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन नहीं हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये माइक भी बिल्कुल प्रॉपर लगा हुआ है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ना ही एक दूसरे में अटैच हो रहा है, फिर भी ये जो है वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले हम इस माइक को जो है रिमूव कर लेते हैं, यानी कि बाहर निकाल लेते हैं। तो आयरन की मदद से इसको हम बाहर निकाल लिए हैं, तो देख सकते हैं। और अभी हम इसमें कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें बताएंगे जो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि यही आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। तो देख सकते हैं ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हैं। यहाँ पे हमको सप्लाई टेस्ट करना है। तो अभी हम ये माइक यहाँ पर रख देते हैं और देख सकते हैं कि बीप की रेंज पे हमारा मल्टीमीटर लगा हुआ है। तो चलिए रेड क्रॉप को ग्राउंड पर रख देते हैं और ब्लैक से टेस्ट कर लेते हैं। तो ग्राउंड पे सबसे पहले चेक करते हैं जो माइक का ग्राउंड होता है, तो वहाँ पे 900 प्लस रीडिंग मिल रही है हमको। और पॉजिटिव पे चेक करते हैं तो यहाँ पे अभी 900 प्लस रीडिंग मिल रही है, यानी कि 900 से ऊपर ही रीडिंग दोनों साइड मिल रही है जो देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं हमको ग्राउंड वाली रीडिंग में डाउट है। तो जो भी हो, फ़िलहाल थोड़ा सा जूम करके आपको टेस्ट करा के दिखा देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये आप देख सकते हैं कि हम जूम ने जूम कर दिया है और देखिए आप दोनों साइड पे ये हमको 900 प्लस रीडिंग जो है देखने को मिल रहा है। तो अभी हम आपको बता देते हैं कि किस तरीके से हम इससे प्रॉब्लम को जो है फाइंड आउट कर सकते हैं, सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं ये प्लस पॉइंट है, ये बैटरी कनेक्टर के पीछे जो है वो प्लस पॉइंट है और ये प्लस पॉइंट है, ये माइक का प्लस पॉइंट है, ठीक है। और दूसरी साइड इसका माइनस पॉइंट है, यानी कि जिसमें माइक लगता है वो रेड वाला सिरा है। तो इसके पीछे भी ये जो कंपोनेंट लगे हुए हैं ये भी आप इसको इग्नोर कर देना, इसको भी कोई ज़रूरी नहीं है। आपको ये वाला पॉइंट जो है ध्यान देना है, ये पॉजिटिव वाला। तो पॉजिटिव, तो दोस्तों आपको यहाँ पे ये ब्लैक वाला मल्टीमीटर का सिरा है, ये हमने पॉजिटिव पे रख लिया है। और पॉजिटिव पे रखने के बाद अभी हम यहाँ से चेक करेंगे मल्टीमीटर से कि हमारा ये पॉजिटिव कहाँ पे कनेक्ट हो रहा है। तो सुन सकते हैं आप, यहाँ पे बीप की वॉइस जो है हमको मिल रही है।
तो यहाँ पे हमारा ये पॉजिटिव कनेक्ट हो रहा है। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि अगर आपका पॉजिटिव ये वाला मिस है, यहाँ पे कोई भी वोल्टेज सप्लाई नहीं मिल रही है, तो आप सीधा सीधा यहाँ से इस कैपेसिटर से, यहाँ से एक कैपेसिटर से डायरेक्ट जंपर आप यहाँ पे पॉजिटिव पे लगा सकते हैं, तो आपकी सप्लाई यहाँ पे मिलना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ से ये पॉजिटिव है माइक का, तो यहाँ से आपको एक जंपर सीधा इस कैपेसिटर पे लगा देना है आगे, तो आपको यहाँ पे सप्लाई जो है मिलना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। अगर आपकी सप्लाई यहाँ पे आ रही है पॉजिटिव पे, तो ग्राउंड को आप छोड़ देना है, ग्राउंड से कोई भी छेड़खानी नहीं करना है। हम आपको शॉर्टकट तरीका बता रहे हैं, ठीक है। इसको आप पे मिस कर देना, इसको इग्नोर कर दें और ये पॉजिटिव पे आपको ध्यान देना है। तो पॉजिटिव की हमने सप्लाई यहाँ पे शॉर्ट है तो वहाँ पे हमने आपको बता दिया है। अगर आपकी सप्लाई शॉर्ट नहीं है तो आपको कोई भी जंपर लगाने की आवश्यकता नहीं है। अब आपको माइक किस तरीके से लगाना है वो हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पे साइड में स्क्रैच किया हमने दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि स्क्रैच हम कर रहे हैं इसमें। स्क्रैच करने के बाद हम आपको बताएंगे कि यहाँ पे हमको करना क्या है। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि ग्राउंड बीप मिल रही है कि नहीं। तो आप सुन सकते हैं, तो यहाँ पे हमको ग्राउंड की बीप वॉइस मिल रही है, तो ये हमारा ग्राउंड हो गया। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने स्क्रैच किया है, देखिए यहाँ पे हमने स्क्रैच कर दिया है थोड़ा सा। और दोस्तों स्क्रैच करते समय आपको ध्यान देना है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि आपने स्क्रैच कहीं गलत जगह पे नहीं करना है। तो किस जगह पे करना है आपको स्क्रैच वो आप समझ लीजिए। ऐसी जगह पे करना है जहाँ पे ये छोटे-छोटे पॉइंट आप देख सकते हैं कि ये छोटे-छोटे हॉयल जो दिख रहे हैं ये ना हो, आप कहीं भी स्क्रैच कर सकते हैं जहाँ से आपको ग्राउंड मिले। देख सकते हैं ये यहाँ पे हमने स्क्रैच कर दिया है, लेकिन यहाँ पे कोई भी हॉल छोटे-छोटे से नहीं थे। अगर आपने हॉल के ऊपर कर दिया, क्योंकि वो कहीं ना कहीं सप्लाई भेजने के लिए होते हैं, तो ये वाले छोटे-छोटे से हॉल तो कहीं ना कहीं इनके द्वारा सप्लाई जाती है, तो वो अगर इसमें मिक्स हो जाएंगे हमारी शॉर्टिंग में तो एक नई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। तो ये ध्यान देना है और आपको स्क्रैच करके वहाँ पे सोल्डिंग कर लेनी है। तो चलिए हम सोल्डिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों जहाँ पे हमने स्क्रैच किया है वहाँ पे सोल्डिंग कर लेते हैं।
तो देख सकते हैं कि इस तरीके से हमने इसमें सोल्डिंग कर ली है। और अब हमको यूज किस तरीके से लेना है, इसको हमने यू किया है वो आप समझिए। इस तरीके से माइक हमको लेना है, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहे हैं दोस्तों। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर देना, क्योंकि आपके लिए बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाया जाता है। तो देख सकते हैं आप कि माइक हमने ले लिया है और माइक का जो पॉजिटिव सिरा है वो आपको यहाँ पे अटैच कर देना है, पॉजिटिव पे अटैच कर देना है। आपको दिखा भी देंगे जूम करके अभी उठा के, पहले हम अटैच कर लें। और ये जहाँ पे हमने स्क्रैच किया था, सोल्डिंग की थी, वहाँ पे इसको अटैच कर देना, यानी कि जो ब्लैक वाला सिरा होता है, नीला वाला सिरा होता है, उसको ग्राउंड पे ही अटैच कर देना, क्योंकि ब्लैक वाले का मतलब भी ग्राउंड ही होता है। तो ये हमने ग्राउंड पे लगा दिया है, देख सकते हैं इस तरीके से हमने ग्राउंड पे ये इसको लगा दिया है, ब्लैक वाले को यानी कि नीले वाले को, और रेड वाले को हमने पॉजिटिव पे सही लगाया है। अगर पॉजिटिव पे अभी कोई सप्लाई नहीं आ रही है तो आपको हमने बताया है कि इसके आगे जो कैपेसिटर होता है उससे आपको सप्लाई ले लेनी है। तो इस तरीके से आपने माइक को कनेक्ट कर देना है। और माइक को कनेक्ट करने के बाद दोस्तों फाइनली अभी आप टेस्टिंग का समय है, टेस्टिंग आपको करा के दिखा देते हैं। तो चलिए मोबाइल को पैक कर लेते हैं। तो सिम वगैरह भी लगा देते हैं। सिम लगाने के बाद अभी इसमें बैटरी कनेक्ट कर देते हैं और मोबाइल को ओपन ऑन कर देते हैं। तो ये हमारा मोबाइल ऑन हो रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ऑन हो चुका है और अभी इसको टेस्ट करने की जो है बारी है। तो ये हमारे पास एक फ़ोन है, इसमें एक सिम पड़ा हुआ है। तो इससे फ़ोन से हम इसमें जो है रिपेयर जो किया है उसमें कॉल करेंगे। तो कॉल के लिए नंबर नहीं दिखा सकते हैं दोस्तों, इसलिए बैट हमने डिस्प्ले को पलट दिया है ताकि नंबर जो है पॉलिसी के पॉलिसी के हिसाब से नहीं है, तो इस वजह से नंबर हम नहीं दिखा सकते हैं आपको। तो फ़ोन हमारा यहाँ से जाना स्टार्ट हो गया है और सुन सकते हैं आप कि यहाँ पे घंटी बजने लगी है। तो चलिए कॉलिंग को रिसीव कर लेते हैं। तो देख सकते हैं आपके कॉलिंग भी रिसीव हो चुकी है हमारी। और इसका लाउड स्पीकर खोल देते हैं। और लाउड स्पीकर खोलने के बाद यहाँ से आप वॉइस सुनेंगे, हमने लाउड स्पीकर खोल दिया है तो सुन सकते हैं आप कि तेज़ वॉइस आ रही है।
Hello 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 hello.
तो दोस्तों देख सकते हैं कि दोनों भी mobile में वॉइस बढ़िया आ रही है। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब।